सरहद पर दुश्मन से लोहा लेने के साथ साथ बीएसएफ के जवान इन दिनों बाढ़ जैसे हालात से निपटने में भी जुटे हैं, क्योंकि जम्मू में पाकिस्तान बॉर्डर पर चिनाब और तवी नदियाँ उफान पर है और पूरा इलाका पानी से लबालब भरा है। ऐसे में दुश्मन मौके का फायदा ना उठा ले, इसीलिए बीएसएफ के जवान तारबंदी के किनारे घुटनों तक भरे पानी में गश्त करते हुए दिखाई दिए।
इलाके हैं जहां बाढ़ की वजह से पानी इस तरह से भर जाता है, आप देखेंगे कमर तक पानी है और ऐसे इलाकों में सबसे ज्यादा चुनौती होती है कि आपको दुश्मन पर नजर रखनी है, कहीं दुश्मन ऐसी कोई हरकत ना कर दे, घुसपैठ करके यहाँ कोई नुकसान ना करे। अगर आप देखेंगे तो अभी दो दिन पहले ही एनआईए ने चार्जशीट फाइल की है जिसमें ये साफ हुआ था कि पाकिस्तान जो है वो किसी भी तरह से पार से घुसपैठ कराने की कोशिश करता है, क्योंकि पहले भी उसमें भी साफ है कि पाकिस्तान ने सांबा और हीरानगर सेक्टर से घुसपैठ करवाई और फिर यहाँ तक पहुंचा और आरडीएक्स यहाँ पहुंचाया। मगर ऐसी कोई हरकत फिर ना हो, बीएसएफ उस चीज़ को लेकर पूरे इलाके में पेट्रोलिंग करती रहती है। कई इलाके हैं जहां पर तारबंदी जो है वो लगाना मुमकिन नहीं है। ऐसे इलाकों में जब जलमग्न वो इलाके होते हैं तो यहाँ चुनौतियाँ और बढ़ जाती हैं, चाहे वो सर्च ऑपरेशन हो या फिर वहाँ पर पेट्रोलिंग, ये अहम हो जाता है। और इसीलिए बीएसएफ के जवान इन इलाकों को खासतौर पे ऐसे मौके पे बारिश और बाढ़ की जैसी स्थिति में कभी खाली नहीं छोड़ते, क्योंकि इन इलाकों में ज़्यादा चुनौतियां, ज़्यादा चिंताएं हो सकती हैं। और यही वजह है कि ये पूरे इलाके में जवान पेट्रोलिंग कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, ताकि अगर किसी भी इलाके में ऐसी कोई संदिग्ध हरकत दिखे तो उसे निपटा जा सके। देश के कई राज्यों में इन दिनों बारिश का माहौल है और कई जगह बाढ़ जैसी स्थिति बनी हुई है। मगर आपको बता दूं कि जम्मू कश्मीर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बेशक इस वक्त बाढ़ की स्थिति भी है। आप देखेंगे हम इस समय अंतर्राष्ट्रीय सीमा के इलाके में हैं और ये इलाका वो इलाका है जहां सबसे बड़ी चुनौतियां रहती हैं, क्यों ठीक सामने पाकिस्तान है और पाकिस्तान वहां से कई नापाक हरकतें करने की कोशिश करता है। ऐसे में इस पूरे इलाके में भी बड़ी बारिश के बाद, बरसात के बाद, बाढ़ के बावजूद भी बीएसएफ जो है इस पूरे इलाके में तैनात है, उस चीज को सुनिश्चित कर रही है कि किसी भी तरीके से अगर पाकिस्तान कोई हरकत करे तो उससे निपटा जा सके। आप देखेंगे बीएसएफ के जवान इस समय क्योंकि खतरा पूरा है, घुसपैठ हो सकती है, ऐसे में तारबंदी से किसी तरह की कोई छेड़छाड़ ना करे, इसीलिए पेट्रोलिंग बड़ी जरूरी हो जाती है, चाहे किसी तरह की चुनौतियां क्यों ना हो। आप देखेंगे बीएसएफ के जवान और ऑफिसर ग्राउंड पर इसी तरह से लगातार अपने आप को बनाए हुए हैं और इस चीज को सुनिश्चित कर रहे हैं कि पाकिस्तान जैसा दुश्मन किसी भी आतंकी वारदात को अंजाम देने के लिए यहां से घुसपैठ करवाने में कामयाब ना हो सके। और हथियारबंद बीएसएफ के जांबाज हर वक्त नजर दुश्मन पर रखे हुए हैं ताकि कोई भी अगर आ, सामने से हरकत दिखे तो उस पर कार्रवाई की जा सके। यही जांबाज हैं जिन्होंने पाकिस्तान को हर बार घुसपैठ के वक्त नाकाम किया है। यही वो जांबाज हैं जिन्होंने हर वक्त पाकिस्तान की जो युद्ध विराम के उल्लंघन होते हैं, सीजफायर वायलेशन होती है, उसका मुंहतोड़ जवाब देते हैं। और यहीं से ठीक पास 100 मीटर की दूरी पर पाकिस्तान के रेंजर है और यहीं पर जानकारियां हैं कि कई आतंकी वहां पर इंतजार में हैं कि वो घुसपैठ कर सके, लॉन्च पैड पे हैं। मगर इन बीएसएफ के जवानों की इन चुनौतियों के जो इस वक्त जो चुनौतियां यहाँ बनी हुई हैं, बाढ़ के बावजूद लगातार डटे हुए हैं और हर वक्त पाकिस्तान की हर ना, कोशिश को नाकाम कर रहे हैं। अब हम इस समय अंतर्राष्ट्रीय सीमा के इलाके में हैं और एक नजर अगर आप मेरे पीछे देखेंगे तो ये पूरा का पूरा इलाका वो इलाका है, मैं नाम नहीं बताऊंगा कौन सा इलाका है, मगर देखेंगे तो पूरा जलमग्न हो रखा है। और जलमग्न इसलिए क्योंकि इस वक्त ये इलाका जो पड़ता है यहाँ बारिश के बाद बरसात का पानी जो है वो चढ़ाया है, मगर उसके बावजूद भी आप देखेंगे कि कमर तक पानी है और बीएसएफ के जवान बिना किसी आ, परेशानी के, बिना किसी चीज से कॉम्प्रोमाइज किए हुए वो लगातार इस पूरे इलाके में पेट्रोलिंग कर रहे हैं और इस चीज को सुनिश्चित कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से अगर सीमा पार से कोई हरकत हो तो उस हरकत को भांपा जा सके और उस पर कार्रवाई की जा सके। और ये इलाका जो है, आपको बता दूं, यहाँ परेशानियां इसलिए ज्यादा है, चुनौतियां इसलिए ज्यादा हैं क्योंकि यहाँ सीमा पार पाकिस्तान जैसा देश है जो लगातार यहाँ कोई ना कोई बड़ी हरकत को अंजाम देने की कोशिश करता है, मगर इन्हीं बीएसएफ के जवानों की बदौलत पाकिस्तान की हर उस कोशिश को नाकाम किया जाता है।
अभी तक आपने तारबंदी के पास बाढ़ में जवानों की मुस्तैदी देखी। अब आप देखिए कि कैसे बॉर्डर पर उफनते दरिया के बीच बीएसएफ के जवान दुश्मनों से लोहा तो ले ही रहे हैं, साथ ही बाढ़ का पानी भी उन्हें परेशान कर रहा है, लेकिन फिर भी वो दिन रात इसी तरह से पहरा देकर देश की सुरक्षा में तैनात हैं।
हम इस समय अंतर्राष्ट्रीय सीमा के ऐसे इलाके में पहुंचे हैं जहां से पाकिस्तान की दूरी सिर्फ चंद मीटर की है, मगर उसके बावजूद भी देश के ये रक्षक बीएसएफ के जवान लगातार यहां डटे हुए हैं। आपको बता दूं कि हालात ऐसे हैं कि कोई भी डर सकता है। सामने अगर आप देखेंगे तो इस जमीन पर पूरी तरीके से आ, सामने बारिश का पानी भर चुका है। बरसात का आ, बरसात के बाद जो है वो आ, बाढ़ जैसी स्थिति बनी हुई है, मगर उसके बावजूद यहाँ बीएसएफ के जवान इस चीज को सुनिश्चित कर रहे हैं कि कोई भी हरकत अगर सीमा पार से होती है तो उसे निपटा जा सके। हाथों में हथियार और नजरें सामने पाकिस्तान पर। इसके बावजूद कि अगर आप देखें तो इस वक्त बीएसएफ के जवानों और पाकिस्तानी रेंजर की पोजीशन के बीच सिर्फ और सिर्फ बाढ़ का पानी है और जिसकी गति इस तरह से है कि अगर छोटी सी भी गलती इसमें हुई तो आपको ये बहाकर कहीं और ले जाएगा। और आपको बता दूं कि इसके बावजूद सामने पाकिस्तान की पोस्ट पर नजर रखे हुए हैं, क्योंकि यही मौका पाकिस्तान को भी भाता है घुसपैठ करवाने के लिए, आतंकियों की घुसपैठ के लिए, और यहाँ बीएसएफ के जवानों और सिविलियंस को निशाना बनाने के लिए। और इसीलिए पूरे इलाके में बीएसएफ ने चौकसी के लिए अलर्ट कर दिया है। और मैं कैमरामैन से कहूंगा कि वो बता सकें कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा इलाका इस वक्त जलमग्न हो चुका है और इस पूरे इलाके में आप सामने देखेंगे तो कई ऐसी पोजीशंस हैं जो इस वक्त पानी में हैं। इसीलिए इन पोस्टों के पानी में आने के बावजूद जवान जो है ऐसे इलाकों में तैनात कर दिए गए हैं ताकि कोई भी हरकत अगर पाकिस्तान यहाँ करने की कोशिश करेगा तो उससे बख्शा नहीं जाएगा और पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देते हुए पूरे जो घुसपैठ की कोशिश है, यहाँ यहाँ जो नुकसान पहुंचाने की कोशिश है उसे जवाब दिया जाएगा। इस पूरे इलाके में जलमग्न हो चुका है ये पूरा का पूरा इलाका और बाढ़ का पानी इस पूरे इलाके में भर चुका है। मगर बीएसएफ के लिए सबसे बड़ी जो जो कोशिश है, सबसे बड़ी जो चुनौती है, इस बारिश और बाढ़ के बावजूद देश की सरहद को सुरक्षित रखना है और इसीलिए यहाँ ये किया जा रहा है। यहाँ आप देखेंगे तो सिर्फ कुछ ही फीट की दूरी पर, यहाँ से एक से डेढ़ फीट नीचे पानी है और अगर थोड़ी देर और यहाँ पे जलस्तर अगर बढ़ता रहा तो ये पानी में आ जाएगा। मगर इनके लिए चुनौतियां, चुनौतियों के बावजूद भी ये लगातार यहाँ डटे हुए हैं बीएसएफ के ये जांबाज और इस चीज को सुनिश्चित कर रहे हैं कि अगर कोई भी दुश्मन यहाँ भारत की धरती पर किसी को भी कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा या शांति को भंग करने की कोशिश करेगा तो उसे बख्शा नहीं जाएगा, वहीं मार गिराया जाएगा।
दरअसल भारी बारिश से जम्मू कश्मीर में नदियां उफान पर हैं और कई जगह हालात ऐसे हैं कि बिल्कुल बाढ़ आई हुई है। चिनाब नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जिसका जलस्तर 35.5 फीट पर पहुंच गया है, जबकि जम्मू की जीवनदायिनी तवी नदी भी उफान पर है, जो खतरे के निशान 18 फुट से बस कुछ ही नीचे करीब 15 फुट के आसपास बह रही है। वहीं कठुआ में उज्ज नदी में भी पानी अचानक से बढ़ गया है, लिहाजा कठुआ की उज्ज नदी से लेकर अखनूर की चिनाब नदी तक बाढ़ ने परेशानी को बढ़ा दिया है। दरअसल जम्मू कश्मीर के ज्यादातर हिस्सों में तीन दिन से हो रही बारिश का सिलसिला अब भी लगातार जारी है, जिससे चिनाब का जलस्तर 35.5 फीट पर पहुंच गया था, जबकि जम्मू में तवी खतरे के निशान से बस कुछ ही नीचे बह रही है। साल 2018 में भी जम्मू कश्मीर में भीषण बाढ़ आई थी। उस समय भी भारी बारिश के बाद कई इलाके बाढ़ के पानी में डूब गए थे। इसके बाद सेना को राहत और बचाव के लिए उतरना पड़ा था।